दिल्ली के कुतुब मिनार में एक कुवतुल मस्जिद भी है जहां पर एक शिला लेक पर ये लिखा हुआ है कि 27 हिंदू और जैन मंदिरों को तोड़ कर उसका निर्मार करवाया गया था अब उस चीज़ को लेकर विवाद बढ़ा था मामला कोर्ट तक पहुचा था हालनकि उस रूप में वो आगे नहीं बढ़ पाया लेकिन अब 24 मई को दिल्ली की साकेत कोर्ट में इस पर सुनवाई होनी है ऐसे में कुतुब मिनार की 25 हमजरापनी इस रिपोर्ट के जरिये परमीन से दिल्ली के आत्मान को छूती इस मेनार को पूरी दुनिया कुतुब मिनार के ताउर पर जानती है इसे तेरहवी सदी के शासक कुतुब इनार परिसर में मौझूद कुववत उल इसलाम मस्जित को बनाने में जिन शिलाओं और सम्भों का इस्तिमाल किया गया उनने हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां और प्रफीक चिन नजर आते हैं। भारतिय पुर अतात्रिक सर्वेक्षन यानि एसाई की ओर से इस धरोहर के परिशे में जो शिलाफट लगाया गया है उसमें भी लिखा हुआ है कि कुववत उल इसलाम मस्जित के निर्मार की समंत्री 27 हिंदू और जैन मंदिरों के अवशेश से प्राप्त की गई थे। मेरे कोई प्राइवेट डाकुमेंट नहीं है इस केसे मैंने जो भी दाकिल किया है सब डाकुमेंटरी दाकिल किया है वो लिखावर दाकिल की है जो अर्भी में लिखी है जिसका इंगलिश रांसलेशन है और इसको कोई इसको नहीं किसता गलत है कि कुववत नहीं नहीं न साखेत की अदालत में पहले हरिशंकर जैन की याचिका खारिच कर दी गई लेकिन हरिशंकर जैन दोबारा अदालत पहुंचे हरिशंकर जैन कुटब परिसर में मौजूद तस्वीरों को बतौर सबूत दिखाते हैं यह देखिए मंदिर मूर्थी है यह मूर्थी है यह मूर्थी खंबे है यह खंबे है इसलिक लेहित है वह एक पैसलों डाउट और यह अएसकी तफ़ द references के लिजद लंभी जोई इसकी location भी अभी तक वहीं है या इसका अभी location भी है भी है खुतुब परिसर का विवाद एक तरफ अदालत में है तो दूसरी तरफ खुतुब मिनार परिसर में संस्कृति मंत्राले और भारतिय पुरातत्व विभाग के अधिकारी पहुंचे दावा किया गया कि परिसर के ख झाल झाल झाल